बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ Eid Ul Azha स्पेशल में dhuwan dahi gosht की रेसिपी। बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी है और दावतों के लिए है परफेक्ट। कम टाइम के अंदर आपको कुछ मज़ेदार सा बनाना हो तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसको थम्स अप दीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक किलो mutton ले लिया है। हड्डी वाला mutton का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ, आप इसको बोनलेस में भी बना सकते हैं और इसके अंदर थोड़ा सा fat भी मौजूद है। तो देखिए मैंने थोड़ी सी मीडियम साइज़ की बोटियाँ ले ली हैं जिससे हम इस रेसिपी को बना रहे हैं। तो सबसे पहले तो इसके अंदर हम डाल देंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट जो कि जगह वन टेबल स्पून भर के, और पिसी हुई हरी मिर्चों का पेस्ट जो कि मैंने ले लिया है वन टीस्पून। तो ये दोनों पेस्ट मैंने शामिल कर दी हैं इसके अंदर। अब हम डाल देंगे इसमें दो बड़े साइज़ की प्याज जिसको मैंने रफली काट लिया था। साथ ही इसमें शामिल कर देंगे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर जिसको मैंने इस तरह से क्यूब्स में काटा हुआ है। अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। मसालों में मैंने नमक लिया है हस्बे ज़रूरत, ज़ीरा पाउडर लिया है हाफ़ टी स्पून, हल्दी पाउडर लिया है हाफ़ टी स्पून, टिक्का मसाला मैंने लिया है वन टेबल स्पून भर के। इसके साथ ही मैंने लिया है गरम मसाला पाउडर हाफ़ टी स्पून, धनिया पाउडर ले लिया है टू टी स्पून भर के, पिसी हुई लाल मिर्चों का पाउडर हाफ़ टी स्पून, काली मिर्च का पाउडर हाफ़ टी स्पून। तो ये सभी मसाले मैंने डाल दिए हैं गोश्त के अंदर। और अब हम तमाम चीज़ों के साथ थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे चर्बी वाला गोश्त लिया है, तो अभी हम इसके अंदर तेल नहीं डालेंगे। तो यहाँ पे मैं पानी डाल रही हूँ एक कप। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से ना मिक्स कर लेंगे हम, वेल कंबाइन कर लेंगे तमाम चीज़ों को। तो यहाँ पे देखें गोश्त को मैंने तमाम चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसको हम ट्रांसफ़र कर देंगे प्रेशर कुकर के अंदर। तो इसको मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है प्रेशर कुकर में। अगर आप इसको नॉर्मल पतीले में बनाते हैं तो इसका कुकिंग टाइम थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, तो थोड़ा ज़्यादा पानी डाल के आप इसको पकने के लिए रख दीजिएगा कि गोश्त कितना टाइम लेगा आपका गलने में। तो एक दफ़ा इसको इस तरह से स्टिर कर देते हैं। अब हम इसके लिड को कर देंगे कवर और इसको प्रेशर लगाएंगे तकरीबन छः से सात मिनट का। तो इसको चेक करेंगे छः से सात मिनट के बाद, जब तक ये कुक हो रहा है। आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे दो सौ पचास ग्राम दही ले लिया है। इसमें हम डालेंगे नमक। तो मैं यहाँ पे काले नमक का इस्तेमाल करी हूँ जो कि मैंने वन फोर टी स्पून डाला है। इसको डाल के हम बहुत अच्छी तरीके से बीट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दही को बहुत अच्छी तरीके से देखें बीट कर लिया है। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, इसको ऐसे ही रहने देंगे। अब यहाँ पे चेक कर लेते हैं गोश्त को। तो सात मिनट के बाद मैंने प्रेशर को रिलीज़ किया है और यहाँ पे चेक कर लेते हैं हम इसे कि गोश्त के अंदर अभी थोड़ा सा हमारा पानी मौजूद है, तो इसको हमने ड्राई करना है। तो फ्लेम को हम मीडियम टू हाई कर देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम गोश्त को भून लेंगे। तो जब ये गोश्त का पानी ड्राई हो गया है तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ इसके अंदर। तो तकरीबन मैंने वन फोर्थ कप तेल डाला है, क्योंकि हमने चर्बी वाला गोश्त का इस्तेमाल किया था तो तेल ज़्यादा नहीं जाएगा।
अब गोश्त को हमने इतना भूनना है कि तेल का कच्चापन बिल्कुल दूर हो जाए। जब तेल का कच्चापन दूर हो गया है तो इसमें मैं डाल रही हूँ दही। तो थोड़ा सा मैं दही डाल रही हूँ अभी यहाँ पे, तकरीबन मैंने फोर टेबल स्पून के आसपास इसमें दही शामिल कर दिया है। दही डालने के बाद हम गोश्त को बहुत अच्छी तरीके से भून लेंगे। अब गोश्त हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इसको हम डिश आउट कर लेते हैं, उसको असेंबल करेंगे। असेंबल करने के लिए मैंने यहाँ पे एक डिश ले ली है जिसके अंदर हम इस गोश्त को ट्रांसफ़र कर देंगे। और अभी हमने जो वो दही तैयार किया था इसके ऊपर हम इस दही को डाल देंगे। तो देखिए इस तरह से आपने पोर करना होता है इसके ऊपर। और इसके ऊपर हम डालेंगे हरी मिर्चें कटी हुई। तो यहाँ पे मैं मोटी वाली हरी मिर्चों का इस्तेमाल करी हूँ जो कि बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती हैं। ये शामिल कर दी है। प्याज के लच्छे डाल देंगे इस तरह से हम। ट्रेडिशनली इसको इसी तरह से तैयार किया जाता है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया, पुदीना, लेमन के स्लाइसेस डाल देंगे और इस पर हम लगाएंगे कोयले का धुआं। तो अगर आप इसको दावतों में बनाते हैं तो बड़े ही आसानी से आपकी खूबसूरत सी प्रेजेंटेशन के साथ ये डिश तैयार हो जाती है। तो ये कोयले की कटोरी मैंने रख दी है जिसको मैंने ऑलरेडी सुलगा लिया था। तो इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डालेंगे और इसको हम कवर कर देंगे तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए ताकि इसमें अच्छे से अरोमा आ जाए इसका। तो लीजिए हमारा मज़ेदार सा dhuwan dahi gosht बन के तैयार है, जिसे आप सर्व कीजिए चपाती के साथ, रोटी के साथ। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। ट्राई करने के बाद अपना फीडबैक लाजमी शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसको थम्स अप देना मत भूलिएगा। मज़ीद रेसिपीज़ जानने के लिए मेरे इस चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। नेक्स्ट रेसिपी वीडियो तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।